Hello everyone, welcome to OnlyIAS। स्वागत है आप सभी का करंट अफेयर्स के हमारे इस वीकली प्रोग्राम में, जिसमें हम इंटरनेशनल रिलेशन से संबंधित महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स के इश्यूज को डिस्कस करते हैं और साथ में प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को भी डिस्कस करते हैं। तो इस वीक हमें तीन इंपॉर्टेंट इशू डिस्कस करने हैं। पहला इंपॉर्टेंट इशू है, रिसेंटली एक पार्लियामेंट्री पैनल गठित हुआ था, उन्होंने कुछ रिकमेंडेशन दी हैं इंडिया के सॉफ्ट पावर प्रोजेक्शन के लिए। तो यहाँ हमें सबसे पहले समझना है कॉन्सेप्ट ऑफ पावर, आखिर शक्ति क्या होती है, शक्ति कितने प्रकार की होती है। लाइक इसमें हम डिस्कस करेंगे सॉफ्ट पावर, इसके अलावा हम देखेंगे हार्ड पावर एंड हम यहाँ डिस्कस करेंगे शार्प पावर। लास्ट वाले लेक्चर में एक स्टूडेंट का क्वेश्चन भी था कि सॉफ्ट पावर क्या होता है, तो वो चीज भी मैं यहाँ पे एड्रेस कर दूंगा। ओके, चलिए उसके बाद दूसरा इंपॉर्टेंट इशू जो हमें डिस्कस करना है वो है इंडिया चाइना रिलेशन। आप जानते होंगे कि रिसेंटली तवांग डिस्ट्रिक्ट में दोनों देशों की ट्रूप्स के बीच में एक क्लैश हुआ है। तो ऐसे में हमें यहाँ समझना पड़ेगा कि आखिर दोनों देशों के बीच में कौन-कौन से ऐसे मुद्दे हैं जहां पर दोनों विरोध करते हैं, या फिर कौन-कौन से ऐसे मुद्दे हैं जहां पर दोनों देश सपोर्ट में हैं एक दूसरे के। तो इन सभी चीजों को डिटेल में हम समझने की कोशिश करेंगे और साथ में इससे रिलेटेड प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को भी देखेंगे। अब देखिए, ये टॉपिक अगर आपने किसी और वीडियो में पहले से देख लिया है तो भी आपको ये लेक्चर करना इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहां मैं आपको डिटेल में बताऊंगा कि आखिर ये डिस्प्यूट स्टार्ट कैसे हुए, इसका क्या बैकग्राउंड रहा है और कौन-कौन से डिस्प्यूट दोनों देशों के बीच में अभी भी बने हुए हैं। ठीक है, तो ये आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक हो गया। उसके बाद तीसरा जो इंपॉर्टेंट टॉपिक हमें डिस्कस करना है वो है यूएस चाइना बायलैटरल टाई। अब देखिए, यूएस और चाइना दोनों काफी बड़ी कंट्री हैं, ऐसे में इनके बीच में अगर कोई टाई हो रही है तो इसका इंपैक्ट कहीं ना कहीं भारत के नेशनल इंटरेस्ट पर जरूर पड़ेगा और इसीलिए हमें यहाँ पर समझना है कि आखिर इन दोनों के बीच में क्या टाई हुई है और इसका इंपैक्ट क्या पड़ेगा भारत के ऊपर। ओके, चलिए शुरुआत करते हैं लेक्चर की एक छोटी सी इंफॉर्मेशन के साथ। आप सभी जानते हैं कि दिसंबर मंथ बहुत तेजी से खत्म हो रहा है, अभी तो शुरू ही हुआ था और धीरे-धीरे एटीन्थ दिसंबर हो चुका है। तो ऐसे में आप लोगों को अगर कोई, अ, परेशानी हो रही है प्रीलिम्स और मेंस की प्रिपरेशन को लेकर, तो आप हमारा mains, अ, मेगा विन प्रोग्राम ज्वाइन कर सकते हैं। इसमें आपको मेंस के 15 टेस्ट दिए जाएंगे, 3 ऐसे के टेस्ट होंगे और सबसे अच्छा फीचर हमारे कोर्स का ये रहेगा कि यहाँ आपको हर टेस्ट से पहले एक गाइडेंस वीडियो मिलेगा और एक अप्रोच सेशन मिलेगा। गाइडेंस वीडियो का ऑब्जेक्टिव होता है आपको ये गाइड करना कि किसी पर्टिकुलर सब्जेक्ट को आपको किस तरीके से पढ़ना है। अप्रोच सेशन का ऑब्जेक्टिव क्या है? सर, अप्रोच सेशन का ऑब्जेक्टिव है मेंस के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को एनालाइज करते हुए आपको ये समझाना कि आपको किसी पर्टिकुलर टॉपिक को किस डायरेक्शन में प्रिपेयर करना है, कौन-कौन से डायमेंशंस आपको उस टॉपिक में पढ़ने हैं। ठीक है, इसके अलावा हर टेस्ट के बाद हम आपको एनालिसिस प्रोवाइड कराएंगे, वन टू वन मेंटोरशिप मिलेगी और साथ में अटेम्प्ट देने में फ्लेक्सिबिलिटी मिलेगी। जरूरी नहीं है कि आप टेस्ट में हमारे ही शेड्यूल को फॉलो करेंगे, आपको जो सब्जेक्ट अच्छा लगता है, जिसमें आप कंफर्टेबल महसूस करते हैं, उस सब्जेक्ट को आप पहले अटेम्प्ट कर सकते हैं।
यहाँ ऑनलाइन एंड ऑफलाइन फीस लिख दी गई है इस प्रोग्राम की। अगर आपको फर्दर कोई क्वेरी हो तो आप हमें कॉल कर सकते हैं इस नंबर पर और आप हमें मेल भी ड्रॉप कर सकते हैं। चलिए वापस आते हैं लेक्चर पर और अपने पहले टॉपिक को डिस्कस करते हैं, that is India's soft power. तो जैसा कि मैंने बताया कि पार्लियामेंट्री पैनल रिसेंटली गठित हुआ है और उन्होंने कुछ रिकमेंडेशन दी हैं इंडिया के सॉफ्ट पावर प्रोजेक्शन को लेकर। तो सबसे पहली चीज आप ये समझिए कि भारत एक पावर है और भारत एक काफी बड़ी शक्ति है। चाहे आप इसको हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव से देखें, चाहे आप इसे कल्चरल पर्सपेक्टिव से देखें, चाहे आप जियोग्राफिकल पर्सपेक्टिव से देखें और चाहे आप इसको इकोनॉमिक पर्सपेक्टिव से देखें। तो अगर हम हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव की बात करते हैं तो आपने अगर मॉडर्न हिस्ट्री पढ़ा होगा तो आप जानते होंगे कि एक टाइम ऐसा था जब भारत को सोने की चिड़िया कहा जाता था और भारत पूरे वर्ल्ड की जीडीपी में 25% से भी अधिक कंट्रीब्यूशन करता था। ठीक है, तो ये हमारा पावर होने का ऐतिहासिक पर्सपेक्टिव दिखाता है। उसके अलावा हमारे कल्चरल रिलेशन भी बहुत मजबूत रहे हैं और देशों के साथ, चाहे वो सेंट्रल एशिया हो, चाहे वो पश्चिमी एशिया हो, चाहे वो यूरोप हो, हमारे संबंध बहुत ही अच्छे रहे हैं। उसके अलावा अगर हम जियोग्राफिकल पर्सपेक्टिव से बात करें तो आप जानते हैं कि seventh largest territory geographical perspective से इंडिया के पास है और इकोनॉमिक पर्सपेक्टिव से अगर आप देखें तो भारत पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है विश्व में। ओके, कभी ये पांच होता रहता है, कभी छह होता रहता है, तो आगे पीछे कंपटीशन चलता रहता है, लेकिन फर्दर जब हमारी इकोनॉमी ग्रो करती जाएगी तो हम पांच से भी आगे पहुंच जाएंगे। ओके, अब ये सारी चीजें क्या दिखा रही हैं सर? ये सारी चीजें इंडिया की पावर को दिखा रही हैं। तो भारत बहुत बड़ी शक्ति है। अब देखिए यहाँ हम थोड़ा सा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को भी देख लेते हैं कि आखिर हम इस टॉपिक को पढ़ क्यों रहे हैं। तो देखिए 2015 में एक क्वेश्चन आया था और क्वेश्चन है इंडिया चाइना, इंडिया और पाकिस्तान के रिलेशन को लेकर। यहाँ पर जो टेरर एक्टिविटीज हैं या फिर म्यूचुअल डिस्ट्रेस हैं, उन्होंने दोनों देशों के संबंधों को खराब किया है। तो ऐसे में क्या हम सॉफ्ट पावर जैसे कि स्पोर्ट या कल्चरल एक्सचेंजेस के माध्यम से दोनों देशों के संबंधों को बेहतर करने का प्रयास कर सकते हैं? आपको कुछ सूटेबल एग्जाम्पल्स के माध्यम से ये समझाना था। तो अगर आपको ये क्वेश्चन डील करना है तो सबसे पहले आपको कॉन्सेप्ट ऑफ पावर पता होना जरूरी है। तो चलिए जानते हैं कि आखिर पावर का कॉन्सेप्ट है क्या। देखिए पावर का मतलब होता है it is ability to affect others to get preferred outcome. जब हम अपने अनुसार किसी दूसरे व्यक्ति को प्रभावित करते हैं तो इसी चीज को हम पावर कहते हैं। इन जनरल UPSC एस्पिरेंट के पर्सपेक्टिव से अगर आप सोचें कि आपको कोई बुक मंगानी है मार्केट से और आप अपने फ्रेंड से बोलते हैं कि यार मेरे लिए वो बुक लेकर आ जाना मार्केट से, तो आपका फ्रेंड मना कर देता है, फिर आप पावरफुल नहीं हुए।
पावर का मतलब क्या है, आप उसे मनवा लें अपनी बात। तो आप क्या कर सकते हैं, आप बहुत सारे मेथड्स को यूज कर सकते हैं। जैसे आप कोअर्शन यूज कर सकते हैं, आप जोर जबरदस्ती कर सकते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल आपने बोला कि अगर आप मेरी बुक नहीं लाओगे तो आपको रूम से बाहर ही सोना पड़ेगा, मैं गेट बंद कर दूंगा, आने नहीं दूंगा, ठीक है। उसके अलावा आप पेमेंट का लालच दे सकते हैं कि भाई अगर बुक सौ रुपए की है तो मुझसे एक सौ पचास रुपए ले लेना आप, लेकिन मेरी बुक ले आओ। तो ऐसी कंडीशन में आपने क्या किया, आपने उससे बात मनवा ली, किसी भी तरीके से मनवाई। उसके अलावा आप अट्रैक्शन दे सकते हैं। अट्रैक्शन कैसे दे सकते हैं कि अगर मेरी हिस्ट्री की बुक आप लेकर आते हो तो मैं आपको ज्योग्राफी के notes, hand written notes free में प्रोवाइड कर दूंगा। ये भी एक अट्रैक्शन है और आप अपनी बात को ऐसे भी मनवा सकते हैं। उसके अलावा परसुएशन, परसुएशन मतलब आप उनसे बात करके भी मनवा सकते हैं, उनको उनको अपने फेवर में लेने की कोशिश करिए, बार बार उनको बोलते रहिए बोलते रहिए, तो एक टाइम पे परेशान होकर वो आपकी बात मान ही लेगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें पावर के अंतर्गत आती हैं। अब ये तो हो गया UPSC एस्पिरेंट का इन जनरल। कंट्रीज के बीच में भी पावर को लेकर हमेशा से एक कंपटीशन सा बना रहता है। कंट्रीज भी कोअर्शन करती हैं, पेमेंट के माध्यम से एक दूसरे पर प्रभाव बनाने की कोशिश करती हैं, अट्रैक्शन भी करती हैं और परसुएशन भी करती हैं। इसके कुछ एग्जाम्पल्स हम लोग अभी आगे देखेंगे। रशिया यूक्रेन वॉर में भी इसका एग्जाम्पल आपको मैं बताऊंगा। उसके बाद आप यहां पर सॉफ्ट पावर को जानिए कि आखिर सॉफ्ट पावर होता क्या है। सॉफ्ट पावर का मतलब होता है जब हम अपने प्रिफर्ड आउटकम अट्रैक्शन के माध्यम से प्राप्त करने की कोशिश करते हैं, ठीक है। अट्रैक्शन से कैसे, जैसे कि हमारे बहुत सारे आ, मित्र हैं जो मित्र देश हैं, उन्हें हम ग्रोथ का एक पर्सपेक्टिव दिखाते हैं कि हम सभी लोग क्या करते हैं, आपस में फ्री ट्रेड एग्रीमेंट करते हैं और इस एग्रीमेंट के माध्यम से अपनी इकोनॉमी को ग्रोथ करने की कोशिश करते हैं साथ में मिलकर। तो ये क्या हुआ, ये एक प्रकार का अट्रैक्शन है। यहां पर आप जोर जबरदस्ती नहीं कर रहे हैं, आप कोई लालच नहीं दे रहे हैं, आप यहाँ पीसफुल कोएग्जिस्टेंस कर रहे हैं, ठीक है। तो ये सारी चीजें किसमें आती हैं, ये सॉफ्ट पावर के अंतर्गत आ जाती हैं। कोअर्शन का मतलब होता है मिलिट्री का यूज करना। चलिए इसको मैं बाद में बताऊंगा अभी जब हम हार्ड पावर डिस्कस करेंगे। तो अगर हम सॉफ्ट पावर के एलिमेंट्स को देखें तो सर यहाँ बहुत सारी चीजें आ जाती हैं, जैसे बिजनेस एंड ट्रेड। आप व्यापार करते हैं, बिजनेस करते हैं, जैसे मैंने एग्जांपल लिया था फ्री ट्रेड एग्रीमेंट। उसके अलावा आप बहुत सारे इकोनॉमिक कोऑपरेशन करने की कोशिश करते हैं, तो ये सारी चीजें आपके सॉफ्ट पावर में आ जाती हैं। इसके अलावा कल्चरल एक्सचेंजेस आ जाते हैं, जैसे हमारे लोग किसी दूसरी कंट्री में जाएं, दूसरी कंट्री के लोग हमारे यहाँ पर आएं, आप हमारी मूवीज़ को देखिए, हम आपकी मूवीज़ को देखते हैं, तो ये सारी चीज़ें किस में आएंगी, ये सॉफ्ट पावर में आएंगी, ये कल्चरल एक्सचेंजेस में आ जाएंगी। इसके अलावा ट्रेड हो गया, ट्रेड भी सॉफ्ट पावर में रखा जाता है। एजुकेशन हो गया, आप जानते होंगे कि भारत में बहुत सारे विदेशी स्टूडेंट आकर पढ़ते हैं, चाहे वो अमेरिका के स्टूडेंट हों, चाहे आप देखेंगे कि अफगानिस्तान के स्टूडेंट हो, चाहे चाइनीज़ स्टूडेंट हो, वो हमारे यहाँ पर आकर शिक्षा प्राप्त करते हैं।
इसी तरीके से हमारे स्टूडेंट भी दूसरे देशों में जाकर शिक्षा प्राप्त करते हैं। इवन यूक्रेन में भी अभी आपने देखा होगा इंडियन स्टूडेंट के बारे में, चाइना में भी हमारे स्टूडेंट हैं। तो ये जो एक्सचेंजेस हैं एजुकेशन को लेकर, ये भी सॉफ्ट पावर का एक उदाहरण है। उसके अलावा हमारा गवर्नेंस सिस्टम, लाइक हम डेमोक्रेसी हैं तो डेमोक्रेसी भी आपकी सॉफ्ट पावर को दिखाता है। फॉरेन पॉलिसी, फॉरेन पॉलिसी में हमने क्या चुना हुआ है, पंचशील की पॉलिसी चुनी हुई है और पंचशील की पॉलिसी अपने आप में सॉफ्ट पावर को ही रिप्रेजेंट करती है। ओके, तो ये हो गया concept of soft power. I hope आपको ये चीज समझ में आई होगी। चलिए बात करते हैं हार्ड पावर की। तो हार्ड पावर में भी कॉन्सेप्ट सेम है, आपको अपनी बात को मनवाना है, लेकिन अपनी बात को मनवाने के लिए आप क्या करेंगे, या तो जोर जबरदस्ती करेंगे या फिर उन्हें पेमेंट का लालच देंगे। ठीक है, अब जैसे यहां एग्जाम्पल हो जाएगा मिलिट्री फोर्स का यूज करना, और इसका एक वर्ल्ड में एग्जाम्पल रिसेंटली चल रहा है रशिया यूक्रेन वॉर। तो रशिया ने यूक्रेन में जब इन्वेजन किया है तो ये इन्वेजन मिलिट्री फोर्स के कारण हुआ है। तो रशिया क्या हुआ, रशिया यहां पर हार्ड पावर को दिखा रहा है। उसके अलावा इकोनॉमिक सैंक्शन आप जानते हैं, इसी एग्जाम्पल में समझते हैं कि रशिया यूक्रेन वॉर की वजह से यूरोपियन यूनियन एंड यूएसए ने रशिया के ऊपर बहुत सारे आर्थिक प्रतिबंध लगाए ताकि रशिया की इकोनॉमी को भारी तौर पर नुकसान पहुंचाया जा सके। तो it is another example of hard power. उसके अलावा कंट्रोल ऑफ एक्सपोर्ट, देखिए सेम एग्जांपल में आपको ये भी चीज देखने को मिल जाएगी। रशिया ने जब यूक्रेन पर इवेजन किया, इन्वेजन किया, तो रशिया ने यूक्रेन के पोर्ट पर भी कब्जा कर लिया और यहां से इंपोर्ट एक्सपोर्ट को प्रतिबंधित कर दिया। ठीक है, तो ये सारे एग्जाम्पल होते हैं हार्ड पावर के। ओके, नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं कि इंडिया को सॉफ्ट पावर की आवश्यकता क्यों है। अच्छा, एक कॉन्सेप्ट रह गया, स्मार्ट पावर भी मैं आप लोगों को बता देता हूं। सर स्मार्ट पावर का मतलब क्या होता है? स्मार्ट पावर का मतलब होता है आप अपनी नीड के अकॉर्डिंग सॉफ्ट या हार्ड पावर को यूज करें। ठीक है, जरूरी नहीं है कि आप सिर्फ सॉफ्ट बने रहें, जरूरी नहीं है कि आप सिर्फ हार्ड बने रहें, आप स्मार्ट तरीके से जहां पर जैसी जरूरत हो उसको यूज करिए तो आप स्मार्ट पावर कहलाएंगे। इसमें एग्जाम्पल्स आ जाएंगे जैसे यूएसए, अमेरिका को आपने हमेशा ये नहीं देखा होगा कि केवल जोर जबरदस्ती करने का प्रयास करता है या फिर अपनी बात को मनवाने के लिए बल का प्रयोग करता है। वो अपने कल्चरल एक्सचेंजेस भी करते हैं, वो साइंस एंड टेक्नोलॉजी में या फिर और इकोनॉमिक फील्ड में भी कोऑपरेशन बनाकर अपने संबंधों को बेहतर करने की कोशिश करते हैं। तो वो सॉफ्ट पावर का भी यूज करते हैं, हार्ड पावर का भी यूज करते हैं, दैट इज स्मार्ट पावर। उसी तरीके से रशिया हो गया, चाइना हो गया, इवन इंडिया भी स्मार्ट पावर की तरफ मूव कर रहा है। एनालिस्ट ऐसा मानते हैं कि भारत अब शायद जो है स्मार्ट पावर की तरफ जा रहा है, ठीक है। स्मार्ट पावर कैसे देख सकते हैं आप, जैसे कि जब पाकिस्तान ने हमारे ऊपर हमला कराया था तो हमने क्या किया, हमने उनको रिस्पॉन्स किया, सर्जिकल स्ट्राइक की, जो कि हमारी हार्ड पावर को दिखाता है, मिलिट्री यूज को दिखाता है। उसके अलावा हमारी सॉफ्ट पावर को आप हमेशा देख सकते हैं, पंचशील की नीति हो गई। इसके अलावा हमने जैसे अपनी टेरिटरी को दिया था बांग्लादेश को हंड्रेड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट, तो हमने अपने डिस्प्यूट को सॉल्व करने के लिए अपनी टेरिटरी को एक्सचेंज किया था, जो कि सॉफ्ट पावर का एग्जाम्पल है। तो ये सारी चीज़ें आप अपने उस क्वेश्चन में लिख सकते हैं। अब इंडिया की बात करें कि इंडिया को सॉफ्ट पावर की नीड क्यों है, तो इंडिया अपने नेशनल इंटरेस्ट को फुलफिल करना चाहता है, सभी कंट्रीज नेशनल इंटरेस्ट को फुलफिल करना चाहती हैं। तो सॉफ्ट पावर भारत के इस एम्बिशन को फॉलो करने के में काफ़ी ज़्यादा हेल्प कर सकता है। क्यों? क्योंकि सर अगर आप सॉफ्ट पावर होते हैं तो दूसरी कंट्रीज को आप पर बिलीव होता है कि आप एग्रेशन नहीं करेंगे, उनकी टेरिटरी को एक्वायर करने की कोशिश नहीं करेंगे और आप पीसफुल तरीके से उनके साथ रिलेशन को बनाए रखेंगे। तो ये एक पॉजिटिव परसेप्शन बनाता है आपकी कंट्री के प्रति और इसके माध्यम से आप अपने नेशनल इंटरेस्ट को फुलफिल कर सकते हैं। दूसरी चीज, यहां पर सॉफ्ट पावर के अंतर्गत भारत बिना किसी कंपटीशन या कॉन्फ्लिक्ट के अपने पड़ोसी देशों के साथ संबंध बनाने का प्रयास करता है। आपने देखा होगा कि जब भी कोई कॉन्फ्लिक्ट होता है तो भारत पीसफुल तरीके से उसको बायलैटरल, अ, मीटिंग्स के माध्यम से सॉल्व करने का प्रयास करता है। इवन पाकिस्तान के साथ भी हम अपने इश्यूज को बायलैटरल तरीके से सॉल्व करने की कोशिश करते हैं, लेकिन चूंकि, अ, पाकिस्तान की टेरर एक्टिविटीज बंद नहीं होती हैं, इसीलिए भारत के संबंध भा-, पाकिस्तान के साथ बेहतर नहीं हो पा रहे हैं। उसके बाद अगर हम कुछ और एग्जाम्पल्स की बात करें तो जैसे कच्चा तीवू द्वीप के बारे में आपने सुना होगा, तो उस द्वीप को हमने श्रीलंका को सौंप दिया था ताकि हमारे जो डिस्प्यूट हैं वो सॉल्व हो सकें। अगर आप हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव से भी देखेंगे तो भारत को एक एडवांटेज मिलता है सॉफ्ट पावर में। हिस्टोरिकल तरीके से आप कैसे देखेंगे, जैसे हमारे फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर जो थे वो भी आइडियलिस्ट थे, आदर्शवादी थे, उन्होंने कभी भी जोर जबरदस्ती का प्रयास नहीं किया, हिंदी चीनी भाई भाई का एग्जाम्पल दिया, ठीक है। उसके अलावा पंचशील की पॉलिसी अडॉप्ट की गई थी फॉरेन पॉलिसी में। ये सारे सॉफ्ट पावर के एग्जाम्पल्स हैं, ओके। उसके अलावा आप देख सकते हैं कि जो हमारा नाइन्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट हुआ था और हमने बेरूबाड़ी को पाकिस्तान को सौंप दिया था, हंड्रेड कॉन्स्टिट्यूशनल का एग्जाम्पल मैंने लिया। तो ये सारे किस चीज़ के एग्जाम्पल हैं, ये सारे सॉफ्ट पावर के एग्जाम्पल हैं, ओके। नेक्स्ट थिंग हम देखते हैं कि कमेटी ने क्या-क्या रिकमेंडेशन दी है इसको लेकर। तो सबसे पहले यहां पर कमेटी ने बोला है कि एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्ट्री को एक पॉलिसी डॉक्यूमेंट बनाना चाहिए ताकि हम वर्ल्ड लेवल पर इंडिया के सॉफ्ट पावर का प्रोजेक्शन कर सकें। देखिए, हर कंट्री आपके बारे में नहीं जानती है, लेकिन अगर आप पॉलिसी को बनाते हैं, है ना, कोई आपने डॉक्यूमेंट पब्लिश किया है तो ऐसे में जो भी देश आपके साथ संबंध रखते हैं वो उस पॉलिसी डॉक्यूमेंट को जरूर रिव्यू करेंगे। तो हमारी सॉफ्ट पावर अप्रोच का पूरे वर्ल्ड में एक पिक्चर बन जाएगा और सारी कंट्रीज के साथ हमारे रिलेशन बेहतर होने की से एक संभावना बनती हुई हमें दिखाई देगी। उसके अलावा यहाँ पर इस कमेटी ने रिकमेंडेशन दी है कि आप एक कंपैरेटिव एनालिसिस करें कि चाइना अपनी सॉफ्ट पावर को किस तरीके से प्रोजेक्ट कर रहा है और इंडिया किस तरीके से कर रहा है। तो आपको मैं एक डाटा देता हूं कि चाइना का अगर मैं आपको पर्सपेक्टिव बताऊं तो हर वर्ष चाइना अपनी सॉफ्ट पावर पर 10 बिलियन डॉलर खर्च करता है। वहीं इंडिया अपनी सॉफ्ट पावर पर 300 टू 400 करोड़ रुपए खर्च करता है, जो कि अपने आप में इसकी तुलना में बहुत ज़्यादा कम है। तो ऐसे में जब आप इस तरीके के एनालिसिस करते हैं तो आपको ये पता लगता है कि हमें कितने आ, आगे जाना है और किस तरीके से हमें कंपटीशन को बनाए रखना है। उसके अलावा यहाँ का, इस कमेटी ने रिकमेंडेशन दी है कि हमें वर्ल्ड लेवल पर आयुर्वेदा को भी रिकग्निशन दिलाना है। अभी तक देखिए, अभी तक होता क्या है, आयुर्वेदिक प्रोडक्ट को सप्लीमेंट्स के रूप में एक्सपोर्ट किया जाता है, इसको मेडिसिन नहीं माना जाता है। लेकिन आप जानते हैं कि भारत में वैद्य बहुत सारे हैं और भारत खजाना है इन औषधियों का। ऐसे में हमें आयुर्वेद को सिर्फ सप्लीमेंट के रूप में एक्सपोर्ट नहीं करना है, हमें इसे मेडिसिन के रूप में भी एक्सपोर्ट करना है। अगली रिकमेंडेशन जो हमारी कमेटी ने दी है वो ये है कि हमें डीडी इंडिया को दोबारा से उस पर फोकस करना है, उसको स्ट्रक्चर करना है और उसकी फंक्शनिंग पर ध्यान देना है और उसे पूरे वर्ल्ड में पहुंचाना है। देखिए, मीडिया आपके व्यूज को पूरे विश्व में दिखाने का एक बहुत ही अच्छा माध्यम होता है। तो ऐसी कंडीशन में डीडी नेशनल को आप पूरे वर्ल्ड लेवल पर प्रदर्शित करिए, सो डैट उसके माध्यम से आप अपने सॉफ्ट पावर के व्यू को पूरे विश्व में दिखा सकेंगे। नेक्स्ट थिंग, क्या रिकमेंडेशन की गई है, proactive interaction with Indian diaspora. देखिए, डायस्पोरा आपके संबंधों को बनाने में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। तो आप क्या करिए, आप उनके साथ प्रोएक्टिव इंटरेक्शन करिए। जैसे हमारे प्रधानमंत्री जी जब किसी देश में जाते हैं तो ऐसा रेयरली ही होता है कि वो वहां के इंडियन डायस्पोरा से ना मिले, भारतीय लोगों से ना मिले, तो वो भारतीय लोगों से हमेशा मिलकर आते हैं। तो ये हमारा काफी अच्छा अप्रोच दिखाई देता है इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में। अब इंडियन डायस्पोरा हमारे लिए इंपॉर्टेंट कैसे हो सकते हैं, जैसे हमारी एनर्जी सिक्योरिटी में भी इनका काफी बड़ा रोल है। कैसे सर? इन्होंने इंडो यूएस न्यूक्लियर डील में काफी हेल्प की थी। इसके अलावा आपके जो डायस्पोरा हैं, आपके लोग विश्व में अलग-अलग देशों में रह रहे हैं, वो आपके इकोनॉमी के लिए डिमांड क्रिएट करने का भी काम करते हैं, आपके प्रोडक्ट को प्रमोट करने का भी काम करते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अमेरिका में हमारे बहुत सारे लोग रह रहे हैं, ऐसे में वो मेक इन इंडिया प्रोग्राम के अंतर्गत बनाए जाने वाले प्रोडक्ट को वहां पर प्रोडक्ट, अ, प्रमोट कर सकते हैं, वो अपने पड़ोसियों को बता सकते हैं इन प्रोडक्ट के बारे में, तो वो आपके इकोनॉमिक ग्रोथ के लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं। ठीक है, तो ये सारी रिकमेंडेशन यहाँ इस कमेटी ने प्रोवाइड की है।
तो आई होप ये टॉपिक आपको अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। इसके अलावा कोई चीज़ आपको यहाँ डिस्कस करने की जरूरत नहीं है। अब आप पाकिस्तान के साथ जो क्वेश्चन आया था हमारा उसको भी आराम से लिख पाएंगे इन सभी चीज़ों को एनालाइज करते हुए, ठीक है। नेक्स्ट टॉपिक पर आते हैं, that is India China relation. और कंटेक्स्ट मैं फिर से बता चुका हूं आपको, जो क्लैश हुआ है अरुणाचल प्रदेश में दोनों ट्रूप्स को लेकर। अब देखिए ये टॉपिक एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, प्रीलिम्स में भी इंपॉर्टेंट है ये टॉपिक, क्योंकि 2020 में एक क्वेश्चन इस तरीके का पूछा गया था कश्मीर में सियाचिन ग्लेशियर की उपस्थिति को लेकर कि ये कहाँ पर लोकेटेड है। इसका आंसर क्या है आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे। तो हम कुछ की लोकेशन यहाँ पर मार्क कर लेते हैं ताकि अगर प्रीलिम्स में भी कोई क्वेश्चन आता है तो आप उसको सही से मार्क कर पाएँ। तो सियाचिन ग्लेशियर आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये जो एरिया है ये सियाचिन ग्लेशियर का एरिया है। इसके अलावा ये अक्साई चिन का क्षेत्र है, यहाँ आपको तिब्बत देखने को मिलेगा। फिर सिक्किम राज्यों के बारे में तो आप सभी जानते होंगे। तवांग को ध्यान रखिएगा, तवांग यहाँ पर पड़ता है। उसके अलावा अरुणाचल प्रदेश की स्थिति भी आप लोग थोड़ा सा देख लीजिए। तो ये हो गई की इंपॉर्टेंट लोकेशन। अब देखिए ये जो क्लैश है ऐसा नहीं है कि चाइना और इंडिया के बीच में पहली बार हुआ है, ऐसे क्लैशेस पहले से भी होते रहे हैं। और एक बड़ा क्लैश हुआ था जून 2020 में गलवान वैली में। अब गलवान कहाँ है, गलवान की लोकेशन भी आप यहाँ पर देख लीजिए, ये जो है ये लोकेशन गलवान की है, ठीक है। तो गलवान के बारे में अगर कोई क्वेश्चन आए कि गलवान सियाचिन ग्लेशियर के वेस्ट में है, नॉर्थ में है, साउथ में है, तो ध्यान रखिएगा गलवान जो है सियाचिन ग्लेशियर के ईस्ट में पड़ता है और अक्साई चिन के वेस्ट में आपको ये देखने को मिलेगा। ओके, चलिए तो ये हो गया हमारा तो जो है कंटेक्स्ट। अब अगर आपको मैं बताऊं कि रिसेंट क्लैश हुआ क्यों है, तो रिसेंट क्लैश के पीछे चाइना का एक व्यू है। और हुआ क्या था, इंडिया ने यूएस की मिलिट्री के साथ एक ऑपरेशन किया था युद्ध अभ्यास नाम से। ये ऑपरेशन उत्तराखंड के औली नामक स्थान पर किया गया था, ठीक है। तो उत्तराखंड यहाँ पर आएगा आपका, औली नामक स्थान आप यहाँ पर देख सकते हैं कहीं। तो औली नाम की जगह पर इंडिया और यूएस की मिलिट्री एक्सरसाइज करती है और इसको ऑब्जेक्ट किया जाता है चाइना के द्वारा, ठीक है। चाइना अपने सिक्योरिटी कंसर्न को लेकर यहाँ ऑब्जेक्ट करता है, ओके। तो इसी वजह से दोनों देशों के बीच में अभी यहाँ क्लैश देखने को मिला है। अच्छा, ब्रीफ बैकग्राउंड की बात करें, दोनों देशों के बीच में रिलेशन किस प्रकार के रहे हैं, कब ये बनने शुरू हुए थे, तो भारत को आप जानते हैं आज़ादी मिली थी 1947 में और उसके बाद चाइना से हमारे रिलेशन बनने शुरू हुए थे फर्स्ट अप्रैल 1950 से। डिप्लोमेटिक रिलेशन हमने प्रॉपर तरीके से स्टार्ट कर दिए थे। इसके अलावा बहुत सारी कॉन्फ्रेंसेस हुई, जैसे 1955 में एक एशिया अफ्रीका कॉन्फ्रेंस हुई थी। यहाँ पर इसका ऑब्जेक्टिव था एशिया और अफ्रीकन कंट्रीज के बीच में फ्रेंडशिप को बढ़ाना, इसके अलावा जो कॉलोनियलिज्म वाली एक्टिविटीज चल रही थी उनको बंद करना, इन सभी के लिए यहाँ इस मीटिंग को बुलाया गया था। 1962 में और इससे पहले मैं अगर आपको बात भी बताऊं तो इंडो चा, इंडिया चाइना भाई भाई ये वाली जो पॉलिसी है ये भी काफ़ी प्रमोट की गई थी। लेकिन 1962 में क्या हुआ, चाइना चाइना के साथ हमारा वॉर हुआ और उस वॉर के बाद दोनों देशों के बीच में बायलैटरल रिलेशन को एक सेटबैक लगा। ऑब्वियसली यहाँ पर इंडिया की हार हुई थी और उस हार की वजह से कैसे हम चाइना के साथ अपने रिलेशन को बेटर कर सकते थे, तो यहाँ से ही चैलेंजेस की शुरुआत हो जाती है। इसके बाद हमने फिर भी प्रयास किए, इंडिया आदर्शवादी कंट्री रहा है, तो 1976 में हमने एम्बेसडोरियल रिलेशन को फिर से स्थापित किया और बायलैटरल रिलेशन को ईज करने का प्रयास किया। फिर 1988 में हमारे Indian prime minister Rajiv Gandhi ने चाइना में विजिट किया था और दोनों देशों के संबंध को नॉर्मलाइज करने का भी प्रयास किया था। और तब से आप देखेंगे कि क्लैशेस तो हालांकि चलते रहते हैं, लेकिन ये क्लैश बहुत बड़े लेवल पर फिर भी नहीं होते हैं। ओके, तो ये हो गया कुछ ब्रीफ बैकग्राउंड। इसके अलावा अगर हम बात करें कि दोनों देशों के बीच में इश्यूज कहां कहां पर है, कहां कहां दोनों देशों के बीच में विवाद है, तो सबसे पहले विवाद की हम बात करते हैं बॉर्डर डिस्प्यूट। और यहां आप देखिए कि बॉर्डर डिस्प्यूट की शुरुआत कैसे हो रही है। देखिए चाइना में हुआ क्या, 1949 में चाइना में कम्युनिस्ट पार्टी आती है और जब कम्युनिस्ट पार्टी का शासन चाइना में आया तो उन्होंने पूरे विश्व के साथ अपने इंटरनेशनल एग्रीमेंट को खत्म कर लिया। ठीक है, जितने भी इंटरनेशनल एग्रीमेंट हुए थे सबको उन्होंने अस्वीकार कर दिया कि हमें ये एक्सेप्टेबल नहीं है। अब रीजन क्या बताए सर, एक्सेप्टेबल क्यों नहीं है? एक्सेप्टेबल इसलिए नहीं है क्योंकि ये अनइक्वल ट्रीटी थी। आपने ये ट्रीटी उस समय की थी जब चाइना एक कमजोर कंट्री था, आपने उसका उत्पीड़न किया और उत्पीड़न के बाद अपनी शर्तों पर चाइना के साथ संधि कर ली, तो इस चीज को हम कभी भी एक्सेप्ट नहीं कर सकते। और इसीलिए चाइना डिमांड करता है कि हम अपने बॉर्डर को दोबारा से खुद अपनी विश के अकॉर्डिंग बनाने की कोशिश करेंगे, उसको हम मार्क करेंगे। और यहीं से चाइना की एक्सपेंशनिस्ट पॉलिसी शुरू हो जाती है। ठीक है सर, तो ये हो गई यहां पे एक्सपेंशनिस्ट पॉलिसी की शुरुआत। अब इंडो चाइना बॉर्डर डिस्प्यूट की बात करें तो इंडिया और चाइना के बीच में जो बॉर्डर है उसको हम तीन सेक्टर में डिवाइड करके पढ़ सकते हैं। पहला तो है ईस्टर्न सेक्टर, जो सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश के साथ हमारी सीमा को निर्धारित करता है। उसके अलावा मिडिल सेक्टर हिमाचल प्रदेश और जो हमारा यूके है उत्तराखंड, उसकी सीमा को निर्धारित करता है चाइना के साथ। और उसके अलावा यहाँ एलएसी है, वेस्टर्न सेक्टर इसको कहते हैं, और ये जम्मू कश्मीर और चाइना की सीमा को दर्शाता है। अब ये ग्रीन वाला जो एरिया है ये ऑक्यूपाइड वाले कश्मीर का एरिया दिखाया गया है। हम इसको अपने मैप में अपने ही अकॉर्डिंग मानते हैं, अपना ही हिस्सा मानते हैं, और ये हमारा ही हिस्सा है जिसको अवैध रूप से चाइना ने कब्जा किया हुआ है। लेकिन इस मैप में इसको ग्रीन कलर से डिमार्क करने का एक ही ऑब्जेक्टिव है ताकि आप एलएसी को अच्छे से समझ पाए। ओके, तो ये बात हो गई बॉर्डर डिस्प्यूट में तीन एरियाज की। अब आप जानते होंगे कि वे, वेस्टर्न सेक्टर में क्लैशेस होते रहते हैं। गलवान वैली में एक क्लैश हुआ था 2020 में। उसके अलावा अभी ईस्टर्न सेक्टर में भी यहाँ तवांग डिस्ट्रिक्ट में क्लैश हो रहा है दोनों देशों के बीच में। डिस्प्यूट यहाँ इसलिए आता है क्योंकि ईस्टर्न सेक्टर में जो अरुणाचल प्रदेश है इसको चाइना अपने तिब्बत का पार्ट मानता है, इसको साउथ तिब्बत के रूप में वो रिकॉग्नाइज करता है और इसीलिए यहाँ दोनों देशों के बीच में हमेशा से क्लैश बने रहे हैं। उसी तरीके से अक्साई चिन वाला ये जो क्षेत्र आप देख रहे हैं, चाइना अपनी प्रेजेंस को यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ाना चाहता है, तो ऐसी कंडीशन में हमारे क्लैश चाइना के साथ होते रहते हैं इस सेक्टर में भी। ओके, तो बॉर्डर डिस्प्यूट आप जान चुके हैं इंडिया और चाइना के बीच में कैसे शुरू हुए। इसके अलावा अगर हम और डिस्प्यूट की बात करें तो रिसेंटली आपने एक देखा, एक चीज़ देखी होगी कि एम्स में एक साइबर हमला हुआ था और वहाँ एम्स का सर्वर हैक कर लिया गया था। और ये कौन से वाले एम्स का सर्वर हैक हुआ था? दिल्ली एम्स का। अब जब हमने ट्रैकिंग की, थोड़ी सी रिसर्च की कि आखिर किसने इस सर्वर को हैक करने का प्रयास किया है, तो जो आईपी एड्रेस थे, ईमेल एड्रेस जो जिसकी वजह से हैक किया गया था इस सर्वर को, वो हमें चाइना से मिले हैं। और चाइना में भी कहाँ से? हांगकांग। तो हांगकांग के आईपी एड्रेस के थ्रू इसको हैक करने का प्रयास किया गया था। यानी कि चाइना बॉर्डर पर तो हमसे डिस्प्यूट करता ही करता है, बॉर्डर पे तो उलझता ही उलझता है, लेकिन साइबर तरीके से भी वो इंडिया को नुकसान पहुंचाने का काम करता है। इसके अलावा आप देखेंगे यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में भी दोनों देशों के बीच में विवाद बने रहते हैं। India United Nation Security Council में अपनी परमानेंट सीट को चाहता है, लेकिन चाइना यहां पर ऐसा नहीं चाहता। इवन आप देखेंगे बड़ी बड़ी कंट्रीज, चाहे वो रशिया हो, चाहे वो यूएस हो, चाहे वो जर्मनी हो, चाहे वो फ्रांस हो, मतलब पी फाइव कंट्रीज में से चार मेंबर इंडिया की परमानेंट सीट को यहाँ समर्थन देते हैं, लेकिन चाइना अकेली ऐसी कंट्री है जो इस सीट को समर्थन नहीं देती है। उनका व्यू ये है कि अगर भारत आएगा परमानेंट रूप से तो पाकिस्तान को भी परमानेंट तरीके से आना चाहिए। ठीक है, तो एक तो मुद्दा हो गया ये। उसके अलावा भारत जब भी पाकिस्तान के किसी टेररिस्ट को यहाँ सैंक्शन लगवाने का प्रयास करता है यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में, तो चाइना के द्वारा हमेशा से वीटो किया जाता रहा है, जो कि दोनों देशों के बीच में विवाद को दर्शाता है। इसके अलावा और विवाद आप देख सकते हैं कि पाकिस्तान के मिलिट्री बेस में, पाकिस्तान में एक स्थान है ग्वादार, यहां पर चाइना अपना मिलिट्री बेस बना रहा है और मिलिट्री बेस बनाने का मतलब है यहां पर वो मिसाइल भी लगाएगा अपनी, तो ऐसे में इंडियन टेरिटरी भी उस मिसाइल की रेंज में आएगी, तो भारत के साथ संबंध तनावपूर्ण रहेंगे चाइना के। नेक्स्ट सीपैक आप देखेंगे, China Pakistan economic economic corridor, ये भारत के संप्रभु क्षेत्र से होकर गुजरता है, ये कश्मीर के क्षेत्र से होकर गुजरता है और इसमें चाइना हमारी जो सॉवरेनिटी है उसको सीधे चैलेंज करने की कोशिश कर रहा है।
तो एक क्लैश हो गया ये। सी पैक के बारे में हम पहले ही जो लेक्चर्स हैं उसमें डिस्कस कर चुके हैं, तो डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है। जिन्होंने प्रीवियस लेक्चर्स को नहीं देखा है आप प्लेलिस्ट में जाकर उन लेक्चर्स को जरूर देख लीजिएगा। इसके अलावा चाइना की डेट ट्रैप डिप्लोमेसी या फिर डॉलर डिप्लोमेसी भी भारत को प्रभावित करती है और भारत के लिए चिंता का कारण बनती है। इसको आप अलग-अलग नामों से जानते हैं, ठीक है, कभी-कभी इसको चेकबुक डिप्लोमेसी के नाम से भी जाना जाता है। तो बेसिकली चाइना करता क्या है, भारत के पड़ोसी देशों को वो डेट देने का काम करता है और डेट इतने आकर्षक दरों पर दिया जाता है कि कंट्री समझ ही नहीं पाती कि हम इसको रीपे कैसे करेंगे। और जब वो रीपे में फेल होते हैं, एक सेकंड, जब वो रीपे में फेल होते हैं तो चाइना स्ट्रेटेजिकली उनकी एक टेरिटरी को एक्वायर कर लेता है और उसको लीज पर ले लेता है। और यही इंडिया के लिए एक कंसर्न है, क्योंकि चाइना ने श्रीलंका के हम्बनटोटा को, हम्बनटोटा द्वीप को <clears throat> अपने अधिकार में ले लिया है। उसी तरीके से पाकिस्तान में चाइना का इन्वेस्टमेंट लगातार बढ़ता जा रहा है और चाइना में, पाकिस्तान में जितना चाइना का इन्वेस्टमेंट बढ़ेगा उतने ही दोनों देशों के संबंधों में खटास आएगी। ओके, एक बात होगी ये। उसके अलावा और डिस्प्यूट आपको कहां देखने को मिलेगा, मिलिट्री एक्सरसाइज। देखिए, इंडियन ओशन रीजन भारत का एक महत्वपूर्ण क्षेत्र है, इसलिए अगर इंडियन ओशन रीजन में चाइना अपनी मिलिट्री एक्सरसाइज करने का प्रयास करेगा तो ऑब्वियसली चाइना इसको ऑब्जेक्ट करेगा। और इसका एक एग्जाम्पल है Russia Iran China military exercise. ठीक है, तो इस चीज पर भी इंडिया का ऑब्जेक्शन क्लियरली यहां देखने को मिलेगा। अब देखिए, इन सारे ऑब्जेक्शंस के प्रति भारत का रिस्पॉन्स क्या रहता है। भारत हमेशा से चाइना को वार्न करता रहता है कि अगर चाइना ने इंडिया के अगेंस्ट किसी भी तरीके से अपनी पावर को यूज करने का प्रयास किया तो ऐसे में हम चाइना के साथ अपने इकोनॉमिक रिलेशन को खत्म कर लेंगे। और हमारे इकोनॉमिक रिलेशन चाइना के साथ कितने हो चुके हैं अभी वर्तमान समय में अगर आप देखेंगे तो इसी वर्ष नौ मंथ में यानी कि सितंबर तक हमारे जो ट्रेड है दोनों देशों के बीच में वो 103 बिलियन डॉलर का है। अब यहाँ ये 103 बिलियन डॉलर जो है इसमें चाइना हमें एक्सपोर्ट ज़्यादा करता है और हम उनसे, सॉरी, हम उन्हें एक्सपोर्ट कम करते हैं। इंडिया का एक्सपोर्ट कम रहता है। ओके, तो ये भी चाइना को एक काफ़ी नुकसानदायक रूप से जो है रिस्पॉन्स देखने को मिलेगा इंडिया का, अगर वो हमारे अगेंस्ट ज़्यादा ही एग्रेशन करने की कोशिश करते हैं। लेकिन आप देखेंगे कि भारत ऐसा वार्न करता तो रहता है, लेकिन भारत ने इन चीज़ों को लेकर कोई भी एग्रेसिव स्टेप अभी तक नहीं लिया है। हालांकि कुछ ऐप्स को ज़रूर बैन किया था इंडिया ने क्लैश के टाइम पर, बट बहुत एग्रेसिव स्टेप इंडिया ने अभी तक नहीं लिए हैं।
चलिए एरिया ऑफ कोऑपरेशन भी देख लेते हैं, दोनों देशों के बीच में कहाँ कहाँ कोऑपरेशन हो जाता है। तो सबसे पहले तो पॉलिटिकल कोऑपरेशन को देखिए, दोनों ही देशों के बीच में पॉलिटिकल कोऑपरेशन को लेकर बहुत सारे डिप्लोमेटिक चैनल्स खुले हुए हैं। पचास से ज़्यादा डायलॉग मैकेनिज्म दोनों देशों के बीच में बने हुए हैं। तो दोनों देशों के जो पॉलिटिकल लीडर्स हैं उनके बीच में भी एक्सचेंजेस होते रहते हैं। तो पॉलिटिकल तरीके से हमारे कोऑपरेशन वहाँ चाइना के साथ बने हुए हैं। इसके अलावा इकोनॉमिक कोऑपरेशन में मैंने आपको बताया कि ट्रेड जो है वो नियरली हंड्रेड बिलियन डॉलर का रहता है हर साल। उसके अलावा साइंस एंड टेक्नोलॉजी के फील्ड में भी हमारे कोऑपरेशन है। हम दोनों ने जॉइंट रिसर्च वर्कशॉप भी ओपन किया हुआ है, जहां पर दोनों ही देशों के साइंटिस्ट मिलकर न्यू टेक्नोलॉजीज पर वर्क करते हैं। इसके अलावा पीपल टू पीपल एक्सचेंजेस भी हैं। आप जानते हैं कि चाइना के स्टूडेंट भारत में पढ़ने आते हैं, भारत के स्टूडेंट चाइना में पढ़ने जाते हैं। तो इस तरीके के जो कोऑपरेशन के क्षेत्र हैं वो देखने को आपको मिल जाते हैं। इसके अलावा अगर हम क्लाइमेट चेंज की बात करें तो दोनों देश जब भी किसी इंटरनेशनल फोरम पर मिलेंगे तो क्लाइमेट चेंज को लेकर दोनों का व्यू एक ही होगा। इसके अलावा चलिए ये टॉपिक हमारा यहाँ पर ख़त्म हो जाता है। अब आपको कुछ भी चीज़ यहाँ पे डिस्कस करने की ज़रूरत नहीं है। ओके, चलिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर से कुछ एक क्वेश्चन उठा लेते हैं 2014 का। अब यहाँ पर क्वेश्चन है, साउथ चाइना सी में चाइना अपनी एग्रेसिव पॉलिसी को चलाता है तो मैरीटाइम टेरिटोरियल डिस्प्यूट यहाँ बने रहते हैं। ऐसी कंडीशन में इंडिया को यहाँ किस तरीके से अपने बायलैटरल रिलेशन बनाने चाहिए चाइना के साथ, उन्हीं चीज़ों पर फोकस किया गया है। ठीक है, अब इसको समझने के लिए आपको यूएस और चाइना के रिलेशन का एक डायनेमिक भी समझना जरूरी है। तो चलिए उस पर बात करते हैं। दैट इज हमारा थर्ड टॉपिक है ये। तो यूएस चाइना रिलेशन में रिसेंट डाउन ट्रेंड आ रहा है और 2022 में ये डाउन ट्रेंड काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया है। इसके रीजंस क्या हैं? इसके रीजंस हैं, एक तो आप जानते होंगे कि ताइवान में नेल्स, नैन्सी पेलोसी की विजिट हुई थी। चाइना ने इसको काफ़ी ज़्यादा मना किया था, लेकिन फिर भी इन्होंने वहां पर विजिट की, जिसकी वजह से दोनों देशों के संबंध खराब हुए। उसके अलावा यूएस के द्वारा चाइना की सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री पर बहुत सारे रिस्ट्रिक्शंस लगाए गए थे, जिसकी वजह से अगेन दोनों देशों के बीच में संबंध खराब हुए हैं। अगर हम यूएस चाइना रिलेशन की बात करें तो हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव में हम बहुत ज़्यादा नहीं जाते हैं, क्योंकि इतना भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक नहीं है। तो छोटा सा ब्रीफ में आपको मैं बता देता हूँ कि प्रेजेंट टाइम में रिलेशन किस तरीके के चल रहे हैं पोस्ट कोल्ड वॉर, कोल्ड वॉर के बाद। देखिए, कोल्ड वॉर खत्म होने के बाद दोनों कंट्रीज ने एक दूसरे के साथ डिप्लोमेटिक रिलेशन बनाने शुरू किए। उसके बाद चाइना की जो इकोनॉमी है वो तेज़ी से ग्रो करने लगी, और जब चाइना की इकोनॉमी ग्रो करने लगी तो वो पूरे वर्ल्ड में सेकंड लार्जेस्ट इकोनॉमी बन गई। और ऐसे में जब आपकी इकोनॉमी बहुत बड़ी हो जाती है तो आपके पॉलिटिकल एम्बिशन काफ़ी बढ़ जाते हैं। ठीक है, अब पॉलिटिकल एम्बिशन बढ़ने का मतलब क्या हुआ? देखिए सर, जब आपके पास पैसा है, आपकी इकोनॉमी स्ट्रांग है, तो ऐसी कंडीशन में आप मिलिट्री पर अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं।
और जब आप मिलिट्री पर इन्वेस्टमेंट करते हैं तो इस मिलिट्री का कहीं कहीं ना कहीं यूज भी करना चाहेंगे। तो इसीलिए आप देखेंगे कि साउथ चाइना सी में चाइना अपनी एग्रेसिव पॉलिसी को दर्शाता है। इसके अलावा इंडो चाइना बॉर्डर पर भी दोनों कंट्रीज के बीच में विवाद बना रहता है। सेंट्रल एशियन कंट्रीज के साथ भी चाइना के बॉर्डर डिस्प्यूट बने हुए हैं। तो ये रीजन है इकोनॉमी के स्ट्रांग होने का, ठीक है। तो पॉलिटिकल एम्बिशन यहाँ बढ़ने लगे चाइना के, और जब चाइना के पॉलिटिकल एम्बिशन बढ़ने लगे, चाइना की इकोनॉमी इतनी तेजी से ग्रो कर रही है, तो ये चीज किसको पसंद नहीं आएगी? ये यूएस को पसंद नहीं आएगी। और यहीं से आप देखेंगे कि यूएस चाइना रिलेशन में थोड़ी सी प्रॉब्लम बढ़ने लगी थी। ओके, उसके बाद जैसे जैसे चाइना की इकोनॉमी ग्रो करती गई, चाइना ने यूएस के ग्लोबल डोमिनेंस को अंडरमाइन करना शुरू कर दिया। देखिए, जब आपकी इकोनॉमी बढ़ती जाती है, आपके पास पैसा आता जाएगा, तो आप अपने अड़ोसी पड़ोसी को नहीं देखेंगे। लाइक अगर आपको फॉर एग्जाम्पल 10 लाख रुपए महीना आना शुरू हो जाए आपके पास, तो ऐसे में मोहल्ले में, आपके एरिया में, आपकी कॉलोनी में जो सबसे ज्यादा प्रभावशाली व्यक्ति है, जो सबसे पावरफुल व्यक्ति है, आप उससे भी नहीं डरेंगे। फिर आप ये सोचेंगे कि मेरा तो आराम से पूरा महीने का बढ़िया चल रहा है सब कुछ, इकोनॉमी मेरी अच्छी चल रही है, तो ऐसे में अब मुझे किसी से डरने की जरूरत नहीं है। ओके, यही चीज देखी जा रही थी चाइना के साथ। चाइना ने उनके डोमिनेंस को, अमेरिका के डोमिनेंस को अब कम आंकना शुरू कर दिया। और फर्दर ये उस समय हो रहा है जब दोनों देशों के बीच में, या फिर हम कहें जब वर्ल्ड में इकोनॉमिक स्लो डाउन है। मैं बात कर रहा हूं 2008 की। तो एक तो वैसे ही यूएस को चैलेंज मिल रहा था इकोनॉमिक तरीके से, उसी टाइम पर चाइना उनके इन्फ्लुएंस को अंडरमाइन करने की कोशिश कर रहा था, तो फिर से दोनों देशों के बीच में रिलेशन नकारात्मक हुए। फिर शी जिनपिंग चाइना में आए 2013 में, और शी जिनपिंग की प्रेसिडेंसी में दोनों देशों के बीच में रिलेशन और ज़्यादा खराब हो गए, क्योंकि इन्होंने अपनी एग्रेसिव पॉलिसी को चलाना शुरू कर दिया था। नेक्स्ट आप देखेंगे यूएस में डोनाल्ड ट्रंप का आगमन हुआ, और डोनाल्ड ट्रंप ने एक कॉन्सेप्ट लेकर आए, अमेरिका फर्स्ट, यानी कि उनके लिए अमेरिका के इंटरेस्ट प्राथमिक हैं, इसके अलावा उन्हें किसी से कोई मतलब नहीं है। तो इस पॉलिसी की वजह से आप देखेंगे दोनों देशों के बीच में क्लैशेस शुरू हो गए, और डोनाल्ड ट्रंप ने ही अमेरिका फर्स्ट की पॉलिसी को अपनाते हुए चाइना के प्रोडक्ट को इंपोर्ट करना कम कर दिया और लगभग बंद कर दिया, उन पर सैंक्शंस लगाने शुरू कर दिए, और इसी का परिणाम था ट्रेड वॉर। ठीक है सर, एक चैलेंज यहां पर ये आ रहा है। उसके अलावा चाइना की वुल्फ वॉरियर डिप्लोमेसी। अब देखिए वुल्फ वॉरियर डिप्लोमेसी होती क्या है, वुल्फ वॉरियर डिप्लोमेसी का मतलब होता है जैसे अगर आप चाइना के अगेंस्ट कुछ भी बोलने का प्रयास करेंगे तो चाइना के फॉरेन मिनिस्टर, चाइना के और मंत्री या खुद प्रेसिडेंट या उनके न्यूज़पेपर तुरंत चाइना को काउंटर करने की कोशिश करते हैं। इसी को हम कहते हैं वुल्फ वॉरियर डिप्लोमेसी। तो कोविड नाइनटीन को लेकर जब ब्लेम किया जा रहा था चाइना को तो भी उनकी तरफ से इंस्टेंट रिएक्शन आते थे। अभी जैसे आप इंडिया में देखेंगे कि ताइवान को लेकर इंडिया ने रेस्पॉन्स किया है, उसके बाद यूएस ने भी रेस्पॉन्स किया है इस चीज़ को लेकर, तो चाइना के फॉरेन मिनिस्टर ने भी वहां से रेस्पॉन्स किया। तो इसी चीज़ को हम कहते हैं वुल्फ वॉरियर डिप्लोमेसी। और वुल्फ वॉरियर डिप्लोमेसी की वजह से इंडिया, चाइना और यूएस के संबंध खराब भी होते हैं। उसके बाद चाइना का जो रशिया यूक्रेन वॉर को लेकर व्यू है उससे भी अमेरिका काफ़ी प्रभावित है। अमेरिका के संबंध बिगड़ गए हैं क्योंकि यहाँ पर चाइना ने क्लियरली रशिया को सपोर्ट किया है इस इन्वेजन के लिए और यूएस इसको बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करेगा। तो ये कुछ टेंशन है दोनों शक्तियों के बीच में। नेक्स्ट अगर हम बात करें कि जी ट्वेंटी में अभी इनकी जो मीटिंग हुई है उसमें क्या-क्या चीज़ों पर बात की गई है, तो सबसे पहली चीज़ इसमें कोई जॉइंट स्टेटमेंट रिलीज नहीं हुआ। अक्सर आप देखते होंगे कि इंटरनेशनल एग्रीमेंट जब भी होते हैं या दो कंट्रीज के बीच में मीटिंग होती है तो एक जॉइंट स्टेटमेंट निकल कर आता है कि दोनों कंट्रीज किन-किन बातों पर एग्री हुई हैं। तो यहाँ कोई भी जॉइंट स्टेटमेंट नहीं आया। दूसरा, जो इनके बीच में म्यूचुअल कंसर्न के इशू हैं, म्यूचुअल कंसर्न का मतलब होता है साझी चिंता के विषय, उन पर भी दोनों का पर्सपेक्टिव अलग-अलग है। अमेरिका अपने पर्सपेक्टिव से सोचने का प्रयास करेगा और चाइना अपने पर्सपेक्टिव से सोचने का प्रयास करेगा। तो ये आपस में अपने रिलेशन को अच्छा नहीं दिखाता है दोनों कंट्रीज के बीच में, क्योंकि अगर आपके कंसर्न म्यूचुअल हैं तो स्ट्रेटेजी भी तो म्यूचुअल होनी चाहिए ना, लेकिन दोनों कंट्रीज के बीच में ऐसा नहीं है। तो दोनों देशों के खराब संबंध को ये भी दिखाने की कोशिश करता है। <clears throat> सॉरी। उसके बाद दोनों देशों ने टेंशन को कम करने का यहाँ पर वादा किया है और साथ में कम्युनिकेशन चैनल को ओपन रखने का भी प्रॉमिस किया है। ठीक है, तो जो भी कोई क्लैश होंगे या फिर वर्ल्ड लेवल पर कोई चैलेंज आ गया तो दोनों देश वहां पर एक दूसरे से बातचीत जारी रखेंगे और जो भी टेंशन आती है उसको पीसफुल तरीके से रिजॉल्व करने की कोशिश करेंगे। ये दोनों ये दोनों बातें यहाँ दे, दोनों देशों के द्वारा रीअफर्म की गई हैं। इसके अलावा दोनों यहाँ पर यूएस के प्रेसिडेंट के द्वारा कुछ कोऑपरेशन के इशूज पर भी बोला गया है, जैसे चाइना के साथ क्लाइमेट चेंज के कोऑपरेशन पर बात होनी चाहिए, ग्लोबल मैक्रो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी पर बात होनी चाहिए, ग्लोबल हेल्थ और फूड सिक्योरिटी पर कोऑपरेशन होना चाहिए। क्योंकि देखिए क्लाइमेट चेंज किसी एक कंट्री का इशू नहीं है, सिर्फ अमेरिका का ये इशू नहीं है, चाइना भी उससे उतना ही प्रभावित होगा जितना अमेरिका होगा। उसी तरीके से global macro macro economy stability अगर नहीं बनती है तो ऐसे में चाइना भी प्रभावित होगा, अमेरिका भी प्रभावित होगा, पूरा वर्ल्ड प्रभावित होगा। तो जो कोऑपरेशन के मुद्दे हैं वैश्विक लेवल पर, उनमें दोनों को समर्थन देना चाहिए, इस चीज़ की बात की गई है।
इसके अलावा यूएस ने कुछ चिंताएं भी व्यक्त की हैं। देखिए, आप जानते ही हैं दोनों देशों के बीच में संबंध अच्छे नहीं हैं, तो ऐसा हो ही नहीं सकता कि आप चिंता व्यक्त ना करें। तो यूएस ने बोला कि हम चिंता व्यक्त करते हैं कुछ ह्यूमन राइट वायलेशन को लेकर जो कि चाइना के सिंजियांग प्रांत में हो रहे हैं, तिब्बत में हो रहे हैं और हांगकांग में हो रहे हैं। चाइना की आर्मी यहाँ पर हांगकांग में, तिब्बत में एक्सप्लोइटेशन करती रहती है उनके नागरिकों का। सिंजियांग में उइगुर मुस्लिम का एक मुद्दा है जो चाइना के लिए एक प्रॉब्लम बना रहता है हमेशा से, और ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट इसको क्रिटिसाइज करते रहते हैं चाइना की पॉलिसी को इस प्रांत को लेकर। तो इस चीज़ की बात की गई है। उसी तरीके से चाइना ने भी कुछ बातें कही हैं अमेरिका के लिए, और ये भी दिखाता है कि दोनों देशों के बीच संबंध काफ़ी अच्छे नहीं हैं। तो इन्होंने ताइवान पर अपनी पोजीशन को क्लियर किया है कि सर ताइवान हमारे लिए core of the core interest है। अब देखिए, कोर इंटरेस्ट का मतलब ये होता है कि अगर किसी की फॉरेन पॉलिसी में कोई कोर इंटरेस्ट है तो उसके लिए कोई कंट्री युद्ध का जोखिम लेने को भी तैयार होती है। अब सोचिए कि कोर इंटरेस्ट के लिए इतना जोखिम लेने के लिए तैयार होती है कंट्री, तो core of the core interest के लिए क्या होगा, ठीक है। तो ये चाइना की तरफ से बोला गया है। उसके बाद यूएस के प्रेसिडेंट ने फाइव नोज की बात की है कि यूएस प्रेसिडेंट क्या-क्या चीजें नहीं चाहते हैं। तो पहली चीज तो वो दूसरा कोल्ड वॉर नहीं चाहते हैं। पहले ही कोल्ड वॉर की वजह से पूरा विश्व प्रभावित रहा है, तो चाइना के साथ यूएस कोल्ड वॉर नहीं चाहता है। इसके अलावा चाइना को लेकर यूएस की कोई पॉलिसी चेंज नहीं हुई है। चाइना को जिस तरीके से यूएस देखता था उसी तरीके से आगे भी देखेगा, ये यूएस के प्रेसिडेंट ने बात कही है। उसके अलावा यूएस के प्रेसिडेंट ने बोला है कि चाइना के अगेंस्ट यूएस किसी भी तरीके का अलायंस बनाने की कोशिश नहीं करेगा, ठीक है। इसके अलावा अमेरिका ने यहाँ बात की है कि क्रॉस स्ट्रेट स्टेटस को यहाँ पर बना बनाकर रखा जाएगा, <clears throat> ठीक है, मतलब इसमें कोई डिस्टर्बेंस नहीं किया जाएगा। और इसके अलावा जो फाइनल बात अमेरिका के प्रेसिडेंट के द्वारा की गई है वो ये है कि चाइना कोई भी, सॉरी, अमेरिका कोई भी कॉन्फ्लिक्ट नहीं चाहता है चाइना के साथ, ओके। तो ये सारी चीज़ें आपको थोड़ी सी ध्यान में रखनी है। इसके अलावा इंडिया का स्टैंड क्या है इस डायनेमिक को लेकर, थोड़ा सा इस पर भी आप लोग देख लीजिए। इंडिया एक तो अनकंफर्टेबल नहीं है दोनों के रिलेशन को लेकर, ठीक है। हम हमेशा से, चाहे आप पहले की बात करें, आज़ादी के कुछ वर्षों बाद की बात करें, तो हमने इंडिया चीनी भाई भाई की बात की थी। उसके अलावा हमने इंटरनेशनल लेवल पर चाइना फर्स्ट को प्रमोट करने की कोशिश की थी, ओके। तो आज भी हम अनकंफर्टेबल नहीं है अगर यूएस और चाइना के बीच में रिलेशन बनाए जा रहे हैं। इसके अलावा इंटरनेशनल एक्सेप्टेंस जो चाइना का हो रहा है उससे भी हमें कोई ऐतराज़ नहीं है, ठीक है। नाइनटीन फिफ्टीज़ में भी हमने जो है अच्छे संबंध बनाने की कोशिश की थी चाइना के साथ, क्योंकि जहां पर जब कम्युनिस्ट पार्टी का शासन आया था तो अमेरिका के साथ इनके संबंध काफ़ी ख़राब हो गए थे। तो इंडिया ने पहल करके चाइना के साथ अपने संबंधों को विकसित करने की कोशिश की थी और इनको अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मान्यता दिलाने की भी कोशिश की थी, ठीक है। तो अगर आप देखें तो यूएस और चाइना के बीच रिलेशन में कोई भी इंडिया को अनकंफर्टेबल वाली चीज़ें नहीं है।
और चाइना का जो इन्फ्लुएंस बढ़ रहा है वर्ल्ड लेवल पर, उससे भी भारत को कोई खास चिंता नहीं है। बस भारत को चिंता ये है कि बॉर्डर डिस्प्यूट नहीं होने चाहिए और चाइना अपने पड़ोसी देशों के साथ पीसफुल तरीके से रहे, एग्रेसिव पॉलिसी को ना चलाए। ओके, तो ये हमारे तो, आ, सारे इश्यूज हो गए इस वीक के। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में कुछ न्यू इश्यूज के साथ। अगर कोई टॉपिक मिस हो गया हो, न्यूज़पेपर में रहा हो, तो आप उसे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। अगर आपकी कोई क्वेरी है तो वो भी आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं, मैं उसको नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस कर दूंगा। ओके, तो चलिए एंड करते हैं यहाँ पर। Thank you so much.